Welcome to middle education. कैसे हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट्स? लीजिए अब आपके सामने kaksha 9vi अंग्रेजी विषय का प्रश्न पत्र लेकर के आ चुका हूँ। जिस वीडियो का बेसब्री से इंतजार था, अब वो वीडियो आपके सामने है। बार बार एक ही मैसेज आ रहा था कि middle education kaksha 9vi का क्वेश्चन पेपर कब दिखाओगे, कैसा रहेगा हमारा पेपर, सो प्लीज़ हमें बताइए ना। एंड फाइनली लीजिए अब आपके सामने मैं क्वेश्चन पेपर लेकर के आ चुका हूँ। देखिए, इस बात की गारंटी मैं देता हूं कि जिस क्वेश्चन पेपर को मैं दिखाऊंगा 200% वही प्रश्न पत्र देखने को मिलेगा। लेकिन अब समस्या ये है कि अगर अलग-अलग जिले वाइज जिला पेपर आ गए तो दिक्कत हो जाएगा भाई, तो भी क्वेश्चंस मिलेगा, लेकिन कुछ जिले में सेम देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ जिले में नहीं मिलेगा। लेकिन अगर पूरे मध्य प्रदेश का क्वेश्चन पेपर कल का सेम रहा तो सभी स्टूडेंट्स मज़े करेंगे, ऐश करेंगे, सभी का होने वाला है बल्ले बल्ले। सो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अभी हम आपको स्टार्टिंग में इतना खुश नहीं करेंगे कि आप खुशी के मारे पूरा वीडियो ही ना देखो। मैं वीडियो के बीच में आपको बता दूंगा कि क्वेश्चन पेपर कहाँ है, कैसे डाउनलोड करना है और कौन-कौन से प्रश्न आ रहे हैं। मैं अगेन आपसे बोलूँगा, जिस क्वेश्चंस को मैं टिक कर दूं अच्छे से प्रिपेयर करना, डेफिनेटली तुम्हारे स्कूल में वही प्रश्न देखने को मिलेगा। ओके, तो अगर आप middle education को अच्छे से जानते हैं, मानते हैं त्रैमासिक परीक्षा की तरह, तो ठीक ardhvaarshik में भी टॉप कराऊंगा। लेकिन इतना ध्यान दीजिएगा, इस वर्ष या फिर ardhvaarshik pariksha में मैं पेपर खुले आम यूट्यूब पर पूरा पब्लिक नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे शिक्षकों का नज़र है middle education के यूट्यूब चैनल पर। त्रैमासिक में उन्होंने देखा है, इसलिए बहुत सारे शिक्षक, बड़े-बड़े अधिकारी नज़र बैठा के रखे हैं कि जैसे middle education में रियल पेपर पूरा पूरा दिखे, हम कर दें कंप्लेन। सो स्टूडेंट्स, आप भी समझते हैं इस बात को। तो पेपर आपको कहीं और मिलेगा, इसीलिए मैं बोलता हूँ वीडियो के बीच में कहीं भी बता दूंगा, क्योंकि कोई भी अधिकारी और कर्मचारी पूरा 20 मिनट की वीडियो को नहीं देखेगा, ठीक, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहना। देखो भैया, सबसे पहले आप समझ लो कि आपका पेपर रहेगा किस प्रकार से। तो मैं बता देता हूँ, पेपर रहेगा 4 सेक्शन में, सी, ए, बी, सी और डी, ये रहेगा 4 सेक्शन। सेक्शन नंबर ए में हमेशा पैसेज पूछता है, 2 पैसेज आएगा। सेक्शन नंबर बी में आपसे पूछा जाएगा राइटिंग स्किल्स, मतलब ऐसे लिखिए या फिर नोट लिखिए, टाइटल लिखिए। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि नोट और टाइटल कैसे लिखते हैं। मैं ये नहीं बताऊंगा कौन सा लिखना है, ये तो मैं पहले बता चुका हूँ, कैसे लिखते हैं वो बताऊंगा, और फिर जो पेपर मेरे पास आया है उसको भी दिखा दूंगा। सेक्शन नंबर सी में ग्रामेटिकल पोर्शन आता है और सेक्शन नंबर डी में हमेशा पूछा जाता है आपकी किताब से प्रश्न उत्तर, तो उसको हम कवर कर देंगे। गॉट इट, आप समझ गए। तो सबसे पहले देखिए, यदि आपके एग्ज़ाम में लेटर राइटिंग लिखने को आ जाए, राइटिंग स्किल्स में से लेटर लिखने को आ जाए तो लेटर कैसे लिखते हैं, चाहे फॉर्मल हो चाहे इनफॉर्मल हो। अब देखो हमारे प्यारे बच्चों के मन में यही प्रश्न होगा कि सर फॉर्मल और इनफॉर्मल में अंतर क्या है, तो ध्यान से समझो। फॉर्मल लेटर उसे कहते हैं जब आप किसी अधिकारी या कर्मचारी को लिखते हैं, जैसे स्कूल के प्रिंसिपल साहब को लिखे, जिला के कलेक्टर साहब को लिखो, नगर पालिका के अधिकारी को लिखे, उन, उनका कहलाता है फॉर्मल लेटर। लेकिन इनफॉर्मल लेटर जब आपने अपने दोस्त को लिखा, अपने भाई को लिखा, अपने बड़े भाई को लिखा, छोटे भाई को लिखा, उसे कहते हैं इनफॉर्मल लेटर। ठीक है जी, तो ये समझ गया ना कि फॉर्मल और इनफॉर्मल क्या अंतर आता है। जैसे बर्थडे पार्टी के लिए और समर वेकेशन के लिए, विंटर वेकेशन के लिए, भाई की शादी के लिए, बड़े बहन की शादी के लिए, इसे कहते हैं इनफॉर्मल लेटर। अब इसका फॉर्मेटिंग दिखाऊं किस प्रकार लिखें तो अच्छे नंबर आएंगे। देखो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे आपके फॉर्मल लेटर से। फॉर्मल लेटर का सॉरी इनफॉर्मल लेटर से। इनफॉर्मल लेटर में सबसे पहले सेंडर का एड्रेस लिखता है, मतलब कहाँ से पत्र को भेजा है, डेट लिखना है और सोल्यूशन लिखना है। तो ये हम स्किप करते हैं, ठीक। सिंपल सा आपको सेंडर का एड्रेस लिखना है, डेट लिखना और नाम लिखना है। ध्यान सुन लो, नाम कहाँ से भेज रहे हो और डेट किस दिनांक से वहाँ से पत्र भेजा गया है। यदि इतना लिखते हो तो मिलेगा एक नंबर। और ये सब कोई भी लिख देता है यार, कोई भी गधा से गधा बच्चा भी लिख देता है, लेकिन उसको पता नहीं होता कि इतना लिखने पर एक नंबर मिलता है। देख लीजिए आवाज़, इस तरह एक नंबर मिलता है। Next, body of the letter. Body मतलब जो बीच का नहीं लिखते अपन, जैसे भाई की शादी है तो मेरा नाम ये है, मेरे भाई का नाम ये है, मेरे भैया की शादी इस दिन है, तो प्लीज़ मेरे दोस्त आइएगा, अपने फैमिली को लेकर के आइएगा। जिस प्रकार से हिंदी में लिखते हो कि अ, मेरे भाई की शादी है, मेरे बड़े भाई की शादी है, मेरे प्रिय दोस्त मैं तुमको आमंत्रित करता हूँ सपरिवार, है ना, इस प्रकार से लिखते हो, उसे कहते हैं बॉडी। यदि इसे लिखोगे तो दो नंबर, और बहुत सारे बच्चों से यही चीज़ तो नहीं बनता है तो कोई दिक्कत नहीं, आप इस, इतना लिखो ना एक नंबर पाओगे। और अंतिम में जब आप लिखोगे कॉम्प्लीमेंट क्लोज एंड सब्सक्रिप्शन, इसका मतलब ये है कि कहाँ भेज रहे हो और किसको भेज रहे हो, उसके पते का नाम और उसका नाम और डे, उसका डेट लिखना है। डेट तो नहीं लिखोगे, सॉरी डेट नहीं लिखोगे क्योंकि डेट तो भेजने वाला लिखता है, तो उसके पते का नाम और उसका नाम लिखोगे तो इतने मिलेगा एक नंबर। तो हम ये कह रहे हैं अगर आपसे बॉडी नहीं बन, नहीं भी बनता तो क्या दिक्कत है, ऊपर वाला और नीचे वाला लिखो ना बेटा, ये तो क्वेश्चन में दिया होता है, तो दो नंबर तुम्हारा ऐसे ही बन गया, ठीक है। तो ये समझ के अब देखो ये है इसका फॉर्मेट। देखो यदि इतना लिखोगे ऊपर, देखो नाम और एड्रेस सिर्फ इतना लिखा है, देखो आधारताल जबलपुर, अगर कोई जबलपुर से है तो वीडियो को लाइक करके और हमें जरूरत है कि सर हम जबलपुर से हैं, ठीक है, जबलपुर वाले कुछ कुछ जुगाड़ हो जाएगा तुम्हारा, टेंशन मत लो, ठीक। तो इतना लिखोगे तो एक नंबर मिलेगा। इसे कहते हैं बेटा बॉडी, ये है इसका बॉडी, जैसे तुम्हारा बॉडी है ना देह, ये है बॉडी, इस लिखोगे दो नंबर, और ये इतना लिखोगे छोटू सा चिट्टू सा, इसके लिए मिलेगा एक नंबर। इस प्रकार से नंबर मिलता है। तो ये नहीं बनता तो क्या दिक्कत है, ऊपर और नीचे का लिखो, बीच में कुछ भी गोदा गादी कर दो तो बीच का तो मान लो गलत है तो कोई दिक्कत नहीं, ऊपर और नीचे मिला के एक नंबर मिलेगा, मतलब चार में से दो नंबर वैसे मिल रहा है, क्या दिक्कत है। अब बताओ, इंग्लिश इतना सरल है यार, अपन पढ़ते नहीं इसलिए इतना हवा बना कर रखे हैं ना, तो कोई ऐसे पढ़ाता है, ठीक। नेक्स्ट, बाकी सभी क्वेश्चंस को टिक करा दिया, कौन कौन सा आएगा। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो इसमें आपकी गलती है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अभी भी समय है, जाओ जाकर के देख लो, वीडियो के एंड स्क्रीन में भी आपको लिंक मिल जाएगा।
चलिए, तो हमने ये देखा इनफॉर्मल लेटर। अब देख लेते हैं फॉर्मल लेटर कैसे लिखेंगे। तो फॉर्मल लेटर लिखने के लिए to the principal government higher secondary school dash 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 और जिला जो भी हो, और आप लिखेंगे subject an application for TC. यदि इत्तू सा लिखोगे बेटा, इत्तू सा, हाँ कुछ नहीं, to the principal government higher secondary school, जो भी आपके स्कूल का नाम हो, सब्जेक्ट किसके लिए लिख रहे हो, इतना से लिखोगे तो मिलेगा एक नंबर। अब बताओ, बहुत सारे बच्चों को नहीं पता था कि क्या इतने लिखने पे एक नंबर मिलता है। हाँ बेटा, इतना बस लिखोगे तो मिलेगा एक नंबर। अब लिखो इसका बॉडी, बॉडी फिर वही, sir respect, sir respectfully I beg to say that I am a student of class ninth in your school, my father has been transferred Shahdol to Jabalpur, I can not I can not continue for study my fair, I sorry, I can not continue my study, study for future here, ठीक है, प्लीज़ इशू माई टी सी। इतना लिखोगे तो दो नंबर। और ये लिखोगे थैंक यू सर, और अपना नाम लिख दोगे कि योर ओबिडेंटली पीपल, और अपना नाम लिख दोगे जो भी तुम्हारा नाम हो एक्स वाई जेड, इसके लिए मिलेगा एक नंबर। समझ गए? तो हम ये कहते हैं तुमसे बॉडी नहीं बनता तो ऊपर नीचे का लिखो ना यार, दो नंबर पाओगे, क्या दिक्कत है बताओ, इतना आसान भाषा में बता दिया तुमको, ठीक है। चलिए, तो मैं उम्मीद करता हूँ ये सब समझ गए होगे। अब इसमें भी देख लो, यदि तुम इतना लिखते हो बेटा मिलेगा एक नंबर, यदि सर से लेकर के और इतना लिखते हो तो ये मिलेगा दो नंबर, और यदि अंतिम वाला इतना लिख देते हो इसके लिए मिलेगा एक number. Got it? Please take a screenshot. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है, इसे स्किप करो, ठीक। पैसेज ऐसे passage Helen Keller, Helen Keller वाले पैसेज, kaksha 9vi के विद्यार्थी हेलन केलर को अच्छे से पढ़ लेना, पढ़ लेना, पढ़ लेना, पढ़ लेना, मैं बार बार बोल रहा हूँ अच्छे से पढ़ लेना। दो सौ परसेंटेज तुम्हारे इ-, स्कूल में यही प्रश्न पत्र देखने को मिलेगा हेलन केलर। बार बार हाईलाइट कर रहा हूँ, इसका मतलब कोई तो बात होगा तब जाकर के middle education बार बार बोल रहा है। अगर नहीं पढ़ना तो कोई दिक्कत नहीं, स्किप करके चले जाना, कल अगर रोई नहीं ना तो बताना, ठीक, चाहे किसी भी जिले को हेलन केलर को अच्छे से पढ़ लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, बाकी सबको कवर कर दिया था। अब नोट मेकिंग कैसे लिखेंगे इसका भी फॉर्मेट देख लो, इसका भी फॉर्मेट मैं लेकर के आया हूँ। ये देखो नोट कैसे लिखते हैं। तो जब भी नोट मेकिंग पूछता है, नोट मेकिंग तो कहीं से भी आ जाता है, है ना, चाहे कभी कभी इंटरनेट से देते हैं, कभी कभी कोई किताब से, या फिर कभी कभी आपके क्वेश्चन बैंक या फिर परीक्षा दिन परीक्षा बोर्ड से उठा के देते हैं। अब देखो नोट मेकिंग देखने के लिए आपको टाइटल, टाइटल देख लो, टाइटल जो आपको समझ में आए वो लिखना है। हेडिंग पहला, दूसरा, तीसरा, तीन हेडिंग, और इसके अंतर्गत तीन तीन सब हेडिंग लिखना है। ये है सही फॉर्मेट। यदि ऐसा लिखोगे तो बेटा आपको मिलेगा चार नंबर। देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखो टोटल मार्किंग किया गया है, चार नंबर इस प्रकार से मिलेगा यदि ये सही फॉर्मेट लिखोगे तो। तो प्लीज़ इसको मैं इरेज करता हूँ, फॉर्मेट का स्क्रीनशॉट तुम ले लेना, ठीक। ये रहा फॉर्मेट, तो सही लिखना भाई, फॉर्मेट सही लिखोगे ना तो एटलीस्ट तुम कितना भी गलत लिखो तो सर आधा नंबर दे ही देते हैं। जैसे चार नंबर का तो दो नंबर दे दिए, कभी कभी तीन नंबर दे दिए, कभी कभी डेढ़ नंबर, ढाई नंबर दे देते हैं, लेकिन एक नंबर से एक नंबर या फिर एक नंबर से कम कभी नहीं देते। इस चीज़ को ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ें। एमसीक्यू वगैरह सब टिक करा दिया हूँ, कोई दिक्कत बात नहीं है। इस बार मैं टिक कराने नहीं आया हूँ, आपको जो मेरे पास पेपर आया उसे दिखाने और इसके साथ ही आपके सामने ट्रिक बताने आया हूँ कैसे लिख करके अच्छे नंबर लाएंगे बिना अंग्रेजी को पढ़े।
अब मैं एसी की बात करूं तो आपके स्कूल में यही एसी आ रहा है, एन इंडियन फेस्टिवल, प्लीज़ ऐसे अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, चाहे कोई भी ज़िले के हो, ठीक है। नौवीं और दसवीं दोनों में यही आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, ये सब क्वेश्चंस को अच्छे से मैं कवर कर गया हूँ, इनको डिस्कस नहीं करेंगे। अब देखो कुछ ऐसे हैं जिनमें से आपका पूछ रहा है कि पोएट मतलब कवि का नाम क्या है, तो ये पहला द रोड टेकन और विंड, इसे दोनों को अच्छे से पढ़ लेना, दोनों के कवि का नाम ये तुम्हारे परीक्षा में देखने को मिलेगा। बाकी स्किप कर दो, कोई दिक्कत नहीं। सेक्शन नंबर सी ग्रामेटिकल पोर्शन से कौन कौन से प्रश्न आ रहे हैं सब मैं बता दिया हूँ, तो आप इसे क्या करो वहाँ से देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या फिर वीडियो के इन डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अब सुनो, तुमको जो मेरे पास पेपर आया है वो पेपर तुमको कहाँ मिलेगा। देखो भाई साहब, जो क्वेश्चन पेपर आया तो क्वेश्चन पेपर को एक साथ मैं नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। क्वेश्चन पेपर को एक साथ नहीं दिखाएंगे, अलग-अलग मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन के तौर पर बताऊंगा। कुछ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वो उसको हम वहाँ जाइए, जाकर करके अपने पेपर को डाउनलोड कर लीजिए। बाकी ज़्यादा शेयर मत करना, चुपके चुपके से अपना क्वेश्चंस को निकाल लो और अपना चुपचाप पढ़ाई जारी रखो। बाकी जितने भी वीडियो आते हैं middle education के एग्जाम के पहले, चाहे मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस के नाम में हो, जिसको बोल दूँ अच्छे से कर लेना, उसे अच्छे से कर ही लेना, तुम्हारे एग्जाम में वही देखने को मिलेगा, ठीक है, समझ गए ना। बाकी मैं पेपर दिखा दूंगा, टेंशन मत लो, मॉर्निंग में उस पेपर का पूरा पूरा वीडियो भी दे दूंगा। अब देखो प्रैक्टिस क्वेश्चन, प्रैक्टिस क्वेश्चन में से देख लो, ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, ये फिट और हेल्दी के बारे में है, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब कुछ मॉडल पेपर है, मॉडल पेपर से देख सकते हैं कौन कौन सा प्रश्न आ रहा है, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड यहाँ से अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, ठीक है। बाकी कोई दिक्कत नहीं, आगे मैं सब बताऊंगा ही, एक एक चीज़ को कवर करूंगा ही। आई थिंक ये वाला भी आया है, but I am not sure, ठीक है, एक बार मुझे चेक करना पड़ेगा, टेंशन मत लो, सुबह तक हर एक चीज़ क्लियर कर दूंगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। ओके स्टूडेंट्स, सो ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप पहली बार आए हैं middle education चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ऐसे ही कंटेंट middle education में मिलते हैं। मन में कोई प्रश्न हो तो इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। बाकी पीडीएफ को डाउनलोड कर लो, क्योंकि उसका तो मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगा, असंभव है मुझे वीडियो बनाना, मैं पीडीएफ के थ्रू ही दूंगा, और जितने भी चीज़ पीडीएफ के थ्रू देता हूँ उसको आप चेकआउट जरूर करना। ओके, आपके एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट।